Friends, welcome back to our channel JobEasy. I am Shivani. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नई जॉब वैकेंसी के बारे में जो है additional Directorate General Army की तरफ से। स्टेनो, LDC, Tally clerk और वेरियस पोस्ट के लिए ये वैकेंसीज हैं। तो दोस्तों, ये है इसका ऑफिशियल notification. तो आप इस ऑफिशियल notification को हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, तो आप वहाँ से इस notification को डाउनलोड कर लीजिए। और इसके साथ इसका application form भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा दोस्तों। तो आपको दोनों चीज़ें, application form और इसका notification Telegram Channel में दे दिया गया है। तो आइए हम डिस्कस करते हैं पोस्ट वैकेंसीज। तो दोस्तों, सबसे पहली पोस्ट है stenographer की। तो उसके अंतर्गत कुल टू वैकेंसीज हैं और इसमें जनरल के लिए वन वैकेंसी और ओबीसी के लिए भी वन वैकेंसी है। और हम इसकी सैलरी देख लेते हैं। तो दोस्तों, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेके एटी वन थाउजेंड के बीच में आपकी सैलरी रहेगी और इसके साथ ही साथ आपको अलाउंसेज भी मिलेंगे। तो दोस्तों, इसमें मैं आपको एक बात बता दूं कि इसमें आपकी सैलरी अच्छी रहने वाली है, क्योंकि इसके साथ साथ आपको एडिशनल अलाउंस भी मिल रहे हैं। तो उसमें आप मान के चलिए कि आपकी फिफ्टी थाउजेंड तक सैलरी रहेगी। और इसमें आपकी एज लिमिट जो है एटीन से लेकर ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अब हम आ जाते हैं इसकी क्वालिफिकेशन पे कि इन्होंने आपसे क्वालिफिकेशन में क्या मांगा है। तो पहली चीज़ इन्होंने आपसे मांगी है कि आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए और दूसरी चीज़ आपका स्टेनो में डिक्टेशन में आपकी eighty words per minute typing speed होनी चाहिए। ओके दोस्तों, अब हम आते हैं सेकंड पोस्ट पे जो है लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए। इसके अंतर्गत कुल थर्टीन वैकेंसी हैं। तो थर्टीन वैकेंसी में से जो जनरल के लिए वैकेंसी है वो कुल टेन है, एससी के लिए यहाँ पे वन, एसटी के लिए भी वन और ओबीसी कैटेगरी के लिए भी यहाँ पे वन वैकेंसी है। और इसमें हम सैलरी की बात करें तो नाइनटीन थाउजेंड से लेके sixty three thousand two hundred के बीच में आपकी सैलरी रहेगी और इसी के साथ ही साथ आपको अलाउंसेस भी मिलेंगे। तो उसमें भी दोस्तों आपकी सैलरी अच्छी रहने वाली है। और इसमें हम एज क्राइटेरिया की बात करें तो एटीन से लेकर ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। अब हम आते हैं इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में। तो उन्होंने कैंडिडेट से पहली चीज़ मांगी है कि आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए और दूसरी चीज़ कि आपकी इंग्लिश में थर्टी फाइव वर्ड्स पर मिनट की टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए कंप्यूटर पे, या अगर आप हिंदी में टाइप करते हैं तो हिंदी में आपकी टाइपिंग स्पीड थर्टी वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। इतना क्लियर दोस्तों। अब हम आते हैं नेक्स्ट Tally clerk की पोस्ट के लिए। तो उसके अंतर्गत कुल टेन वैकेंसीज हैं और ये डिवाइडेड है कैटेगरी वाइज, आप देख लीजिए दोस्तों।
और इसमें आपकी सैलरी जो है 19,900 से लेकर 63,200 के बीच में आपकी सैलरी रहेगी। और उसके साथ ही साथ आपको कई सारे अलाउंसेज भी मिलेंगे। इसमें हम अगर एज क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से लेकर 25 इयर्स तक के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। और हम इस notification में आगे चल के एज रिलैक्सेशन देखेंगे दोस्तों। अब हम आते हैं इसकी क्वालिफिकेशन पे। तो इनमें इन्होंने आपसे टेंथ पास मांगा है। तो Tally clerk की पोस्ट के लिए आपको टेंथ पास होना चाहिए और थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको एज अ Tally clerk का। अब हम नेक्स्ट वैकेंसी पे आते हैं कुक की। तो इसके अंतर्गत कुल दो वैकेंसीज हैं। तो उसमें आपकी जो सैलरी रहेगी वो 19,900 से लेकर 63,200 के बीच में आपकी सैलरी रहेगी और इसके साथ ही साथ आपको दूसरे बेनिफिट्स भी मिलेंगे। इसमें आपकी एज 18 से लेकर 25 इयर्स तक होनी चाहिए और एज रिलैक्सेशन मैं आपको आगे चल के notification में बताऊंगी। और कुक के लिए जो इन्होंने क्वालिफिकेशन बताई है, तो कुक के लिए जो क्वालिफिकेशन है कि इसमें टेंथ पास होना चाहिए और आपको कुकिंग की नॉलेज होनी चाहिए मेन। तो आपने टेंथ पास किया हो और आपको कुकिंग की नॉलेज हो, यानी खान यान, यानी आपको खाना बनाना आना चाहिए अच्छे से। और दूसरी इसमें वैकेंसी आती है एम टी एस सफाई वाला। तो उसके अंतर्गत कुल दो वैकेंसी हैं और इसमें आपकी जो सैलरी रहेगी 18,000 से लेके 56,900 के बीच में आपकी सैलरी रहेगी और इसके साथ ही साथ आपको अलाउंसेस और अदर बेनिफिट्स भी आपको इसमें दिए जाएंगे। तो इसमें आपकी जो एज है 18 से लेके 25 इयर्स तक होनी चाहिए। इसके साथ ही साथ आपको इसमें एज रिलैक्सेशन मिलेगा जो एस सी एस टी से आते हैं। और अब हम आते हैं इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे। तो एम टी एस सफाई वाला के लिए जो क्वालिफिकेशन है, आपने टेंथ पास किया होना चाहिए। तो उसमें तो उसमें इन्होंने आपसे सिर्फ टेंथ पास मांगा है और आपको इस काम में एम टी एस सफाई वाले में आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए सफाई का। अब नेक्स्ट वैकेंसी आती है असिस्टेंट अकाउंट की। तो उसके अंतर्गत कुल एक वैकेंसी है। इसमें आपकी जो सैलरी रहेगी वो 25,500 से लेके 81,000 तक के बीच में आपकी सैलरी रहने वाली है। तो उसमें सैलरी आपकी अच्छी होगी दोस्तों। और इसके साथ ही साथ आपको अलाउंस भी मिलेंगे। और इसमें जो एज क्राइटेरिया है वो आपकी एज थर्टी ईयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब आपकी जो एज होनी चाहिए वो थर्टी ईयर्स तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। जो थे, जो थर्टी ईयर्स से ज़्यादा एज के हैं वो उसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। और इसमें इन्होंने क्वालिफिकेशन आपसे मांगी है कि आपका बीकॉम कंप्लीट होना चाहिए। तो उसमें आपने बीकॉम किया हो और आपको अकाउंट्स वर्क का एक्सपीरियंस हो। अब नेक्स्ट है एम टी एस वॉचमैन। तो उसमें वॉचमैन की वैकेंसी है। इसमें अंतर कुल वैकेंसी है इसमें थ्री और इसमें सैलरी आपको दी गई है एटीन थाउजेंड से लेकर fifty six thousand nine hundred के बीच में। और इसमें आपकी जो एज रहेगी एटीन से लेकर ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें इन्होंने आपसे एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपसे मांगा है टेंथ पास होने चाहिए आप। और अगर इसमें आपको एक्सपीरियंस है तो और भी अच्छा है।
अब नेक्स्ट है एम टी एस मैसेंजर, इसके अंतर्गत कुल वन वैकेंसी है। इसमें आपकी जो सैलरी रहेगी वो एटीन थाउजेंड से लेकर fifty six thousand nine hundred के बीच में रहेगी। एज आपकी इसमें है एटीन से लेकर ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अंतर्गत क्वालिफिकेशन में इन्होंने मांगा है कि आपका टेंथ पास होना चाहिए और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो और भी ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट है कारपेंटर, इसके अंतर्गत आप देख सकते हैं टू वैकेंसी है और सैलरी जो है एटीन थाउजेंड से लेकर fifty six thousand nine hundred के बीच में आपकी रहेगी। अलाउंसेस भी हैं। एटीन से लेकर ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक की एज के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे और इसमें उन्होंने टेंथ पास मांगा है कारपेंटर की पोस्ट के लिए और आपको कारपेंट्री का नॉलेज होना चाहिए और साथ ही साथ एक्सपीरियंस भी। अब है नेक्स्ट रेगुलर लेबरर, इसके लिए कुल फाइव वैकेंसी हैं और एटीन थाउजेंड से लेकर fifty six thousand nine hundred के बीच में आपकी सैलरी रहेगी। अठारह से पच्चीस ईयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। इसमें उन्होंने आपसे टेंथ पास मांगा है। तो दोस्तों ये थी सारी post, number of vacancy, salary, हमने सब कुछ डिस्कस कर लिया। अब इसके बाद आते हैं हम एज रिलैक्सेशन की। तो जो एस सी एस टी से आने वाले कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे पाँच साल का एज में रिलैक्सेशन दिया गया है और ओबीसी के लिए यहाँ पे तीन साल का, पीडब्ल्यूबीडी अनरिजर्व्ड के लिए यहाँ पे दस साल का एज रिलैक्सेशन है। जो पीडब्ल्यूबी, जो पीडब्ल्यूडी ओबीसी हैं यहाँ पे उनके लिए तेरह साल का, पीडब्ल्यूडी एससी एसटी के लिए यहाँ पे पंद्रह साल का। इसके बाद हम समझते हैं कि इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगी आपकी। तो इसमें एक आपका लिखित परीक्षा होगी, यानी एक रिटन टेस्ट होगा आपका, जिसमें आपसे दसवीं कक्षा के बेसिस पे ही आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, यानी दसवीं कक्षा तक आपने पढ़ाई की है तो उसके बेसिस पे ही आपकी ये परीक्षा आएगी, यानी दसवीं तक के सवाल आपसे पूछे जाएंगे। तो इसमें आपसे रीजनिंग पूछी जाएगी, जनरल अवेयरनेस, मैथमेटिक्स और इंग्लिश। इसको एक बार हिंदी में बोल देती हूँ। इसमें आपसे रीजनिंग पूछी जाएगी और आपसे सामान्य ज्ञान पूछा जाएगा, गणित और अंग-, अंग्रेजी के क्वेश्चन इसमें आपसे पूछे जाएंगे। इसके बाद आपका एक, एक प्रैक्टिकल टेस्ट या स्किल टेस्ट होगा जिसको आपको पास करना होगा। तो दोस्तों अगर आप इस जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आवेदन करना चाहते हैं इस जॉब के लिए, तो इसके लिए आप फरवरी की आखिरी तारीख तक अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं और अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको अप्लाई कैसे करना है, तो उसके लिए आपको ऑफलाइन अप्लाई करना होगा, यानी ऑनलाइन अप्लाई इसमें नहीं होंगे, तो आपको इसके लिए ऑफलाइन अप्लाई करना होगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको इनका आवेदन पत्र भरना होगा, यानी application form भरना होगा, जो मैं आपको नो अपने डिस्क्रिप्शन की लिंक में दे दूंगी। तो आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको ये फॉर्म मिल जाएगा। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके, तो आप टेलीग्राम डाउनलोड करके हमारे इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ से आप ये application form डाउनलोड कर लीजिएगा और ये notification, तो आपको application form प्रिंट करा के आपको ये पूरा application form भरना होगा।
फिर इसके साथ ही साथ आपको अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स भी लगाने होंगे। तो ये है आपका आवेदन फॉर्म जिसको आपको प्रिंट करा के भरना होगा दोस्तों। तो आपको उसमें पूरा भरना है, अपनी फ़ोटो कॉप, अपनी फ़ोटोग्राफ लगानी है यहाँ पे, और ये पूरा फॉर्म आपको फिल करना है। पूरा फॉर्म फिल करके आपको डॉक्यूमेंट्स अटैच करके दिए गए पते पे आपको भेजना होगा। और इसमें आपको मेंशन भी करना होगा कि आप किस पोस्ट के लिए ये application form भेज रहे हैं। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने हैं, जैसे आपकी दसवीं की मार्कशीट, आपका birth certificate, caste caste certificate अगर आप एस सी एस टी वगैरह से आते हैं तो उसमें आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट लगेगी, और उसमें आपका टू सेल्फ एड्रेस्ड एनवेलप लिफाफा लगेगा, F X rupees five rupees postal stamp और टू कलर पासपोर्ट साइज़ के आपके फ़ोटो लगेंगे। और ये सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिए दोस्तों, ये सारी आपकी चीज़ें लगेंगी। तो आवेदन फॉर्म के साथ इन सारे डॉक्यूमेंट की फ़ोटो कॉपी आपको लगानी है और इन सब सारी चीज़ों को अपने एक लिफाफे में भर के लिफाफे पे आपको लिखना है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो आपको लिखना पड़ेगा application for the post of या तो स्टेनो, LDC, Tally clerk, जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का नाम लिखना है और इस पते पे आपको स्पीड या रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू आपको भेजना है। तो आपको ये पूरा एड्रेस दिया गया है, the commandant embarkation headquarter second floor, Nav Bhavan building, ten R Kamani Marg, Ballard state, Mumbai. तो आपको ये पूरा एड्रेस दे दिया गया है। तो आपको application form डाउनलोड करके उसको भर के उसके साथ ही सारे डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटोकॉपी अटैच करके आपको इस पते पे भेजनी है। इतना करने के बाद दोस्तों फिर आपको कॉल लेटर इनकी तरफ से आएगा, जिसमें आपको डेट दी जाएगी, टाइम दिया जाएगा और जगह बताई जाएगी कि आपका ये रिटन एग्ज़ाम कहाँ होगा, रिटन एंड प्रैक्टिकल या स्किल टेस्ट आपका कहाँ होगा। उसमें उन्होंने बताया कि आपका रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट आपका इसी पते पे होगा जिस पते पे आप भेज रहे हैं मुंबई में। तो आपको इन्होंने बोला है कि आपको दो तीन, दो तीन दिन की तैयारी के साथ आना होगा मुंबई और आपको वहाँ पे अपना रिटन टेस्ट और प्रैक्टिकल टेस्ट देना होगा, तभी आपका सब कुछ हो जाएगा, रिटन टेस्ट भी हो जाएगा और प्रैक्टिकल स्किल टेस्ट भी हो जाएगा। और इसमें एक बात और कि आपके लिए अप्लाई करने के लिए इसमें कोई भी फीस आपको नहीं पे करनी। तो बस आपको लिफाफे में अपने सारे डॉक्यूमेंट्स, अपना application form प्रिंट करके भर के डॉक्यूमेंट्स अटैच करके एनवलप में पते पे भेजना है। आपकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस इसमें नहीं लग रही। तो अगर आप एलिजिबल हैं तो आप दोस्तों इस पोस्ट के लिए ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। तो दोस्तों ये था notification additional director general army की तरफ से स्टेनो LDC वेरियस पोस्ट के लिए। तो अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे बिल्कुल कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो दोस्तों आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, जिससे आपको इसी तरह वेरियस जॉब के notification हमारे चैनल से मिलते रहेंगे। Thank you.